आज हम प्राकृतिक संख्याएँ या नेचुरल नंबर के बारे में अध्ययन करेंगे। वस्तुओं को गिनने के लिए जिन संख्याओं का प्रयोग करते हैं, उन्हें गिनती संख्याएँ कहते हैं। इन्हीं गिनती संख्याओं को ही हम प्राकृतिक संख्याएँ या नेचुरल नंबर कहते हैं। यानी कि वस्तुओं को गिनने के लिए जिन संख्याओं का प्रयोग करते हैं, प्राकृतिक संख्याएँ कहते हैं। लेकिन प्राकृतिक संख्याओं के अध्ययन के पहले हम ये जानेंगे कि संख्या और संख्यांक क्या कहलाते हैं। संख्या या संख्यांक में अंतर क्या है और हम इसके बारे में कैसे अच्छे से जान सकते हैं। तो कितनी वस्तुएँ हैं? जैसे हमारे पास ये one, two, three, four, five, six, ये छह या सिक्स मार्बल्स हैं। तो यहाँ ये छह वस्तुएँ हैं। कितनी वस्तुएँ हैं का जिससे बोध होता है उसे संख्या कहते हैं। कितनी वस्तुएँ हैं का जिससे बोध होता है उसे संख्या कहते हैं। और इन वस्तुओं को लिखने के लिए जिस संकेत का हम प्रयोग करते हैं, जैसे छह वस्तुएँ हैं उसको इस संकेत से व्यक्त किया, तो यहाँ पर ये छह हमारा संख्यांक कहलाता है। यानी कि संख्याओं को जिन संकेतों द्वारा व्यक्त करते हैं उसे संख्यांक कहते हैं। यानी कि संख्यांक का अर्थ हुआ संख्या को लिखने के लिए प्रयुक्त अंक। संख्यांक को ही संक्षेप में अंक कहा जाता है। जैसे यहां पर हमारे पास एक, दो, तीन, चार, ये चार शर्ट दिखाई जा रही है। तो यहां पर चार वस्तुएँ हैं और इसको हमने इस संकेत को द्वारा व्यक्त किया, तो यहां पर ये हमारा संख्यांक कहलाएगा। यहां पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, यहां पर आठ वस्तुएँ हैं और इसके लिए प्रयुक्त जो अंक है वो हमारा आठ है। या वस्तुएँ आठ हैं, संख्या आठ हो गई और ये हमारा आठ क्या है, संख्यांक है। जैसे यहाँ पर एक, दो, तीन मेजें हैं तो यहाँ पर संख्यांक हमारा तीन हो गया। इसके लिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, ये हमारा छह संख्यांक हो गया।
निम्नलिखित संख्याओं को संख्यांकों में व्यक्त करना है, जैसे तीन हजार चार सौ पैंतालीस। अब हमें आठ हजार छह सौ दस लिखना है, क्योंकि हम इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार ये स्थान हो गए, तो आठ हजार, आठ हजार के स्थान पे छः सौ दस, छः सौ दस। अब हमें लिखना है छः हजार पाँच सौ बारह, ये संख्यांकों में व्यक्त कर रहे हैं हम, छः हजार पाँच सौ बारह। इसी प्रकार लिखना है सात हजार नौ, हजार के स्थान पे सात और इकाई के स्थान पर नौ, सात हजार नौ। एक हजार दो सौ ग्यारह, हजार के स्थान पर एक, दो सौ ग्यारह। तो यहाँ पर इन संख्याओं को इन अंकों की सहायता से व्यक्त किया जा रहा है। अब यहाँ पर संख्या दी, संख्या दी गई है और इसको हमें शब्दों में लिखना है, जैसे एक हजार आठ सौ सड़सठ। अब यहाँ पर इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, हजार के स्थान पे तीन है, तीन हजार छह सौ नब्बे। इसे इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, हजार के स्थान पे सात है, सात हजार इकाई ढाई, आठ सात एक साथ मिला के पढ़ेंगे सत्तासी। इसी प्रकार ये हो जाएगा इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, पाँच हजार छह सौ उनहत्तर। सबसे बड़ी एवं सबसे छोटी संख्या के बारे में चर्चा करते हैं। हमारे पास शून्य से लेकर नौ तक कुल दस अंक होते हैं। इन अंकों में नौ का सबसे बड़ा अंक है। अब हम इन अंकों की सहायता से संख्या निर्माण करते हैं।
जैसे एक अंक की सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ा अंक नौ है तो हमारी संख्या हो जाएगी नौ। एक अंक की सबसे छोटी संख्या, चूंकि शून्य अंक छोटा है लेकिन शुरुआत हमारी किससे होगी, एक से, क्योंकि शून्य का मान कुछ नहीं होता है। अब दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या दोनों ही स्थानों पर नौ नौ लिख दिए जाते हैं और दो अंकों की सबसे छोटी संख्या जो होगी वो हमारी एक और जीरो। इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं कि एक अंक की सबसे बड़ी संख्या में जब उसकी अनुवर्ती यानी आगे वाली संख्या लिखते हैं तब हमें दो अंकों की सबसे छोटी संख्या प्राप्त हो जाती है। जैसे हमें तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखनी हो तब ये हमारी नौ नौ नौ, लेकिन यदि हमें तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या लिखनी हो तब हम क्या करेंगे, जो दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या है उसमें यदि हम एक जोड़ देते हैं तो हमें तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या प्राप्त हो जाती है। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, चारों ही स्थानों पर हम सबसे बड़ा अंक नौ लिखते हैं। अब चार अंक की सबसे छोटी संख्या लिखनी है तो तीन अंक की सबसे बड़ी संख्या थी हमारी नौ सौ निन्यानवे, उसमें यदि हम एक जोड़ देते हैं तो हमें चार अंकों की सबसे छोटी संख्या प्राप्त हो जाएगी। पांच अंक की तो बड़ी संख्या लिखना बहुत आसान है, पांच अंक हैं तो पांचों स्थानों पर इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे। अब पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या लिखनी है तो वही चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या नौ हजार नौ सौ निन्यानवे में एक जोड़ देंगे तो हमें पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या प्राप्त हो जाएगी। या फिर हम एक लिखते हैं और बाकी स्थानों पर शून्य लिख देते हैं तो हमें पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या प्राप्त हो जाती है। इसी प्रकार छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखनी है तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, छह स्थानों पर नौ नौ लिख देते हैं और छह अंकों की सबसे छोटी संख्या लिखनी तो एक और बाकी स्थानों पर हम जीरो लिखते हैं।
जैसे हमें चार, तीन, छः और नौ इन सभी अंकों का प्रयोग करके चार अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या लिखनी है, जबकि किसी भी अंक की पुनरावृत्ति ना होती हो। तो सबसे बड़ी संख्या प्राप्त करने के लिए हम जो अंकों को अवरोही क्रम में लिखते हैं, जैसे हमें सबसे बड़ी संख्या प्राप्त करनी है तो यहाँ पर चार, तीन, छह, नौ में सबसे बड़ा अंक नौ है, तो इन अंकों को अवरोही क्रम में लिखना चालू करते हैं, फिर छह, फिर चार और फिर तीन। तो नौ हजार छह सौ तैतालीस ये इन अंकों का प्रयोग करके सबसे बड़ी संख्या बन गई। और यदि हमें सबसे छोटी संख्या लिखनी हो तो इन अंकों को आरोही क्रम में लिखते हैं, जैसे तीन, चार, छह, नौ, तीन हजार चार सौ उनहत्तर। तो सबसे छोटी संख्या प्राप्त करने के लिए शून्य को छोड़कर अन्य सभी अंकों को बाईं ओर से आरोही यानी बढ़ते हुए क्रम में लिखा जाता है। हम शुरुआत शून्य से नहीं करते हैं। जैसे अब मान लो हमारे अंक बदल दिए जाते हैं, अब हमें छह, सात, शून्य और पांच इन अंकों का प्रयोग करके सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या बनानी है। तब सबसे बड़ी संख्या बनाने के लिए हम अंकों को बाईं ओर से अवरोही क्रम में लिखना चालू करते हैं। जैसे सबसे पहले सात, फिर छह, फिर पांच और फिर शून्य। सात हजार छह सौ पचास ये इन अंकों का प्रयोग कर कर सबसे बड़ी संख्या मिल गई हमें। जब हम सबसे छोटी संख्या लिखते हैं तो अब यहाँ पर बस शून्य आ गया, तो शून्य को छोड़कर अंकों को बाईं ओर से आरोही क्रम में लिखते हैं। तो सबसे छोटा शून्य है, इसको छोड़कर फिर बचा पांच। अब इसके बाद हम शून्य लिखेंगे, फिर छह और फिर सात, पांच हजार सड़सठ। ये हमारी चार अंकों की सबसे छोटी संख्या हो गई इन अंकों का प्रयोग करके, छह सात शून्य पांच का प्रयोग करके। अब हम प्राकृतिक संख्याओं के विषय में फिर से चर्चा करते हैं।
वस्तुओं को गिनने के लिए जिन संख्याओं का प्रयोग करते हैं प्राकृतिक संख्याएँ कहते हैं। मनुष्य प्रारंभ से ही जिज्ञासु प्रवृत्ति का रहा है और उसे वस्तुएँ की गिनती करने की आवश्यकता पड़ी। तो गिनती गिनने के लिए ये संख्याएँ वास्तव में प्राकृतिक रूप से ही मिली, इसीलिए इनको प्राकृतिक संख्या या नेचुरल नंबर कहा गया। हम शुरुआत या जो प्राकृतिक संख्याओं की शुरुआत होती है वो एक से प्रारंभ कर कर अनंत तक, जहाँ तक हम लिख सकते हैं वहाँ तक ये संख्याएँ होती हैं। अनंत मतलब जिसका कोई अंत नहीं होता है। तो प्राकृतिक संख्याएँ एक से प्रारंभ होकर अनंत तक चलती हैं। पूर्ववर्ती संख्या, अनुवर्ती संख्या या उत्तरवर्ती संख्या। किसी भी प्राकृतिक संख्या के ठीक बाद आने वाली, किसी भी प्राकृतिक संख्या के ठीक बाद आने वाली प्राकृतिक संख्या को अनुवर्ती संख्या या उत्तरवर्ती संख्या कहते हैं। ठीक बाद मतलब हम जब किसी संख्या में प्लस एक कर देते हैं तब हमें अनुवर्ती या उत्तरवर्ती संख्या मिल जाती है। और किसी संख्या के ठीक पहले आने वाली प्राकृतिक संख्या उसकी पूर्ववर्ती संख्या कहलाती है और पूर्ववर्ती संख्या प्राप्त करने के लिए हमें उस संख्या में माइनस एक करना पड़ता है। जैसे हमसे कहा जाए कि पाँच की हमें पूर्ववर्ती संख्या प्राप्त करनी है तो पाँच में हमें एक घटा देंगे तो हमें मिल जाता है चार, यानी पाँच की पूर्ववर्ती संख्या चार है। यदि हम पाँच की उत्तरवर्ती संख्या चाहिए तो पाँच में हम जब प्लस एक कर देते हैं तब हमें मिल जाता है छः, यानी उत्तरवर्ती संख्या प्राप्त करने के लिए हमें प्लस एक करना पड़ता है। जैसे सात, सात में यदि हम प्लस एक करते हैं तो हमें मिल जाता आठ। तो उत्तरवर्ती संख्या प्राप्त करने के लिए या अनुवर्ती संख्या प्राप्त करने के लिए प्लस एक करना पड़ता है और पूर्ववर्ती संख्या प्राप्त करने के लिए माइनस। जैसे आठ, आठ में हम एक घटा देते हैं तो सात, यानी आठ की पूर्ववर्ती संख्या सात हो जाती है। जैसे यहाँ पर संख्या बारह है और इसकी अनुवर्ती संख्या तेरह हो गई प्लस एक करने से। दो सौ चौदह, दो सौ चौदह में जब हम प्लस एक कर देते हैं तो हमें अनुवर्ती संख्या दो सौ पंद्रह प्राप्त हो जाती है। एक हजार अड़तालीस, इसमें प्लस एक करेंगे तो एक हजार उनचास, सौ सौ में प्लस एक करेंगे तो एक सौ एक। इस प्रकार हमें अनुवर्ती या उत्तरवर्ती संख्या प्राप्त हो जाती है। पूर्ववर्ती संख्या में हम संतानवे की पूर्ववर्ती संख्या छियानवे, तीन सौ सत्ताईस की माइनस एक करेंगे तीन सौ छब्बीस, एक हजार एक सौ ग्यारह में माइनस एक करेंगे एक हजार एक सौ दस, एक हजार में माइनस एक करेंगे नौ सौ निन्यानवे। इस प्रकार हमें इन संख्याओं की पूर्ववर्ती संख्या प्राप्त हो जाती है। जो हमारी सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या होती है वो एक होती है, जो एक हमारी सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या है, क्योंकि इस संख्या की जैसे एक है, एक में हम माइनस एक करेंगे तो हमारा जीरो आता है, शून्य। तो एक की हमारी कोई पूर्ववर्ती संख्या नहीं है, इसलिए एक जो हमारी है वो सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या होती है। कोई भी प्राकृतिक संख्या सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या नहीं हो सकती है। क्यों? क्योंकि उसकी अनुवर्ती संख्या मिल जाती है। जैसे हमने लिखा तीन सात छः पाँच चार और उसमें हम एक जोड़ दें तो हमें अगली संख्या मिल जाएगी, यानी कि सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या अनंत तक जाती है, उसमें भी हम एक जोड़ देते हैं तो प्राकृतिक संख्या एक से चालू होकर अनंत तक विस्तार होता है। एक हमारी सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या होती है। अब हम अभ्यास फर्स्ट ए के प्रश्नों को हल करते हैं। प्रश्नों के लिए आप किताब की मदद ले सकते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नांकित संख्याओं को संख्यांकों में व्यक्त कीजिए। जैसे 427, तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, इस तरह गिनने के पश्चात सैकड़े तक है तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, 427। इसी बार 3501, हजार के स्थान पर तीन, सैकड़े के स्थान पर पाँच और इकाई के स्थान पर एक, तीन हजार पाँच सौ एक, एक सौ पंद्रह, उन्यासी हजार उनतीस। फिर अगला प्रश्न है हमारा कि निम्नलिखित संख्याओं को शब्दों में लिखिए। हमें संख्या दी गई है और उन संख्याओं को हमें शब्दों में लिखना है। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, हजार के स्थान पर सात, सात हजार, सैकड़े में कुछ नहीं है, छोड़ देंगे। एक नौ उन्नीस, तो सात हजार उन्नीस। फिर हमारा इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, तेईस हजार तेरह। इसी प्रकार उनहत्तर हजार तीन सौ उन्यासी, नवासी आठ लाख तिरानवे हजार उनसठ। अगला जो हमारा प्रश्न है कि नीचे लिखे वाक्यों में आई हुई संख्याओं को शब्दों में लिखना है। जैसे एक ग्राम मानव मल में एक सौ जीवाणु अंडे, तो वहां पर जो संख्या आई है एक सौ, फिर एक हजार, यानी जो यहाँ पर संख्याएं आई हुई है उनको हमें शब्दों में व्यक्त करना है। इस तरह दस लाख और इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, एक करोड़। अगला प्रश्न है कि निम्नांकित संख्याओं में अंकों को छांटिए। तो दस में ये हमारे शून्य और एक से मिलकर बनी है, तो संख्यांक या प्रयुक्त अंक, क्योंकि संख्यांक को ही संक्षेप में अंक कहते हैं, तो एक और शून्य। ग्यारह में एक और एक, अठारह एक और आठ से मिलकर बनी, अंक हो जाएगा एक और आठ, शून्य में केवल एक अंक शून्य और तीन में तीन। अगला प्रश्न है हमारा कि एक दो तीन से बनने वाली तीन अंकों की सभी संख्या लिखनी है, जबकि अंकों की पुनरावृत्ति ना होती, यानी एक दो तीन से बनने वाली संख्या लिखनी। सबसे पहले एक दो तीन लिखा, एक सौ तेईस तीन अंकों की संख्या हो गई। फिर दो और तीन के स्थान बदलते हैं, एक सौ बत्तीस हो गया। अब एक के स्थान पे दो सबसे पहले लिखते हैं तो दो सौ तेरह, फिर एक और तीन के स्थान फिर बदलते रहे दो सौ इकतीस, इससे पहले तीन शुरुआत करते तीन सौ बारह और तीन सौ इक्कीस। अगला प्रश्न है जीरो तीन पाँच से बनने वाली तीन अंकों की संख्या लिखनी है जबकि अंकों की पुनरावृत्ति ना हो। तो यहाँ पे शून्य आ गया। यदि हम किसी संख्या की शुरुआत शून्य से करते हैं, जैसे जीरो तीन पाँच लिखा, तो ये हमारी जीरो तीन पाँच दो अंकों की संख्या हो जाएगी पैंतीस। हमें तीन अंकों की संख्या लिखनी है, इसलिए हम शून्य से शुरुआत नहीं करेंगे। जैसे तीन सौ पाँच, तीन सौ पचास, जीरो पाँच के स्थान बदल दीजिए पाँच सौ तीन और पाँच सौ तीस। जब यदि हम शून्य से शुरुआत करते हैं तो वो हमारी दो अंकों की संख्या हो जाएगी। अगला प्रश्न है छह सात शून्य पाँच से चार अंकों की सबसे बड़ी एवं सबसे छोटी संख्या लिखनी है। तो सबसे बड़ी संख्या लिखने के लिए बाएं से शुरुआत करते हैं और अंकों को अवरोही क्रम लिखते हैं। सबसे बड़ा अंक सात, फिर उसके बाद छह, फिर पाँच और फिर शून्य, सात हजार छह सौ पचास, और छोटी संख्या हो जाएगी, क्योंकि हम शून्य से शुरुआत नहीं कर सकते, नहीं तीन अंकों की संख्या हो जाएगी, इसलिए शुरुआत किससे करते हैं? सबसे छोटे अंक पांच से, फिर शून्य और उसके बाद आरोही क्रम में जितनी भी अंक है लिखते चले जाते हैं, छह और सात। तो हमारी चार अंकों की सबसे छोटी संख्या हो गई इन अंकों का प्रयोग करके। ये हम पहली चर्चा कर चुके हैं, पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या पांचों अंकों के स्थान पर नौ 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 लिख देते हैं। और सबसे छोटी संख्या दो तरह से कर सकते हैं, एक तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या में एक जोड़ दें, यानी उसकी अनुवर्ती संख्या ले लें, या फिर एक लिखें और बाकी जितने स्थान है वहां पर शून्य का प्रयोग कर दें। अगला प्रश्न है पांच हजार दो सौ इकतीस में प्रत्येक अंक का स्थानीय मान बताना है। तो पांच हजार दो सौ इकतीस को विस्तार के रूप में लिख दिया, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, पांच हजार के स्थान में तो पांच गुणा एक हजार, इकाई दहाई सैकड़ा दो, सौ के स्थान पे दो गुणा सौ, तीन दहाई के स्थान पे तीन गुणा दस, एक इकाई के स्थान पर है तो एक गुणा एक, पांच का स्थानीय मान पांच गुणा एक हजार पांच हजार हो गया। इस तरह दो का स्थानीय मान निकाल लिया, तीन का स्थानीय मान निकाल लिया, एक का स्थानीय मान निकाल लिया। जो जिस स्थान पर आता है उसमें, जैसे इकाई में तो एक का गुणा, दहाई में तो दस का गुणा, सैकड़े के स्थान पर तो सौ का गुणा, हजार के स्थान पर तो एक हजार गुणा। तो इन सभी के स्थानीय मान निकालिए। अगला सवाल है 636 में दोनों छह के स्थानीय मान ज्ञात करने। 636 फिर विस्तार में रूप लिखा, पहले छह, छह गुणा सौ, फिर तीन का और फिर छह का। तो पहला छह का स्थानीय मान इकाई के स्थान पर छह, दूसरे छह का स्थानीय मान सैकड़े के स्थान पर छह गुणा सौ, छह सौ। अगला सवाल है तीन हजार तीन सौ चौंतीस में तीन के विभिन्न स्थानीय मानों का योगफल ज्ञात करना है। सवाल को लगाते समय सवाल को पढ़ना बहुत जरूरी है। सवाल पढ़ने से ही हमें आधी दिक्कतें दूर हो जाती हैं। तो तीन हजार तीन सौ चौंतीस इकाई दहाई सैकड़ा हजार, तीन गुणा एक हजार, हजार के स्थान पर है। ये वाला तीन इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़े के स्थान पर है तीन गुणा सौ, दहाई के स्थान पर है तीन गुणा दस, इकाई के स्थान पर चार गुणा एक। तो पहले तीन का स्थानीय मान दहाई के स्थान पर तीन गुणा दस तीस, दूसरे का सैकड़े के स्थान पर है सौ का गुणा हो जाएगा, तीसरा हजार के स्थान पर है तो तीस, तीन सौ, तीन हजार आ गया। अब जो तीन के स्थानीय मान थे लिखा हुआ है कि तीन के विभिन्न स्थानीय मानों का योगफल ज्ञात करना है, तो दी गई संख्या तीन के विभिन्न स्थानीय मानों का योगफल ज्ञात करते हैं, तीस, तीन सौ और तीन हजार। तो जब इसका योगफल करते हैं तो आ जाता है तीन हजार तीन सौ तीस।
फिर अगला सवाल है, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। बाईस हजार दो सौ बाईस में प्रत्येक दो का स्थानीय मान ज्ञात करना और इसका योगफल ज्ञात करना है, जैसे पिछले सवाल में था। तो यहाँ पर दो दस हजार के स्थान पे है, दस हजार गुणा कर दिया, इस वाले दो एक हजार गुणा कर दिया, सैकड़े के स्थान पर सौ का, दहाई के स्थान पर दस का, इकाई के स्थान पर एक का। पहले दो का स्थानीय मान निकाल लिया, दो गुणा एक दो, फिर इसका दूसरे का निकाल लिया, दस का गुणा तीसरे का, और इन सभी का जब योगफल करते हैं तो ये हमारा फिर से वही संख्या प्राप्त हो जाती है, बाईस हजार दो सौ बाईस। इसी प्रकार हम अगला सवाल लगा सकते हैं, पाँच सौ पैंतालीस में पाँच के और इस पाँच का स्थानीय मान निकालेंगे और फिर उसको हम घटा देंगे। अभ्यास फर्स्ट बी, निम्नलिखित सारणियों में रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए सारणी के नीचे चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से केवल एक सही है। सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। तो यहाँ पहला सवाल ये चार पाँच छः सात आठ ये बढ़ते हुए क्रम में प्रदर्शित किया जा रहा है। तेईस चौबीस पच्चीस, इसके बाद यहाँ पर संख्या में देखनी कौन सी आ सकती है और ये दिखाया गया कैसे बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित करना है। तो तेईस चौबीस पच्चीस, इसके बाद आएगा हमारा छब्बीस। ये लुप्त हुई संख्या जो है, जो गायब वो छब्बीस है, फिर सत्ताईस, तो इसका विकल्प हो जाएगा हमारा थर्ड नंबर का छब्बीस। नौ आठ सात छः पाँच ये अवरोही क्रम में है। अब प्रश्न है पैंतीस चौंतीस, इसके बाद क्या आएगा तैंतीस, फिर बत्तीस, फिर इकतीस, यानी यहाँ पर ये जो संख्या छूटी हुई है यहाँ पर तैंतीस होना चाहिए, तो हमारा उत्तर सही हो जाएगा सेकंड। फिर फिर इसमें विकल्प छांटने, तेरह की अनुवर्ती प्राकृतिक संख्या, यानी तेरह में एक जोड़ेंगे अगली संख्या, तेरह में एक जोड़ने पर कौन प्राप्त होगा चौदह, तो इसका उत्तर हो जाएगा चौदह। सत्ताईस की पूर्ववर्ती प्राकृतिक संख्या, तो सत्ताईस में एक कम करेंगे यानी इसके पहले वाली संख्या, तो सत्ताईस में जब एक कम करेंगे वो आएगा छब्बीस, यानी इसका विकल्प हो जाएगा हमारा सेकंड। छह की अनुवर्ती प्राकृतिक संख्या, तो छह की संख्या छह में एक जोड़ेंगे तो हो जाएगा सात, ये छह और सात ये नहीं होगा, केवल आठ संभव ही नहीं है, छह सात आठ तीनों नहीं हो सकते, क्योंकि जो अनुवर्ती संख्या होगी किसी भी संख्या वो केवल एक ही होती है, एक से ज्यादा नहीं हो सकती, क्योंकि उसमें एक जोड़ने पर उत्तर हमेशा फिक्स आएगा। तो छह की अनुवर्ती प्राकृतिक संख्या, छह में एक जोड़ेंगे तो हमें मिलेगा सात, तो केवल सात ही संभव है। पंद्रह की पूर्ववर्ती प्राकृतिक संख्या, तो पंद्रह में एक कम करेंगे तो पंद्रह माइनस एक यानी चौदह, तो केवल चौदह, चौदह पंद्रह, चौदह सोलह, केवल सोलह संभव नहीं तीनों, तो इसका उत्तर होगा केवल चौदह।
निम्नलिखित कथनों में सत्य और असत्य छठ, ये पहले से लगा हुआ है। एक सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या बिल्कुल सही है, क्योंकि एक की जब पूर्ववर्ती संख्या नहीं मिलती है हमें, है ना, प्राकृतिक संख्या वो जीरो प्राप्त हो जाता है, इसलिए हमारी सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या क्या होती है, एक होती है। संख्या रेखा पर निरूपित किसी प्राकृतिक संख्या के दाहिनी ओर प्राकृतिक संख्या उससे छोटी होती है, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि जब इस तरफ बढ़ते हैं दाहिनी ओर तो संख्या का मान क्रमशः बढ़ता चला जाता है, और यहाँ पर बोला छोटी होती है तो हमारा क्या हो जाएगा, कथन असत्य हो जाएगा। कॉपी में आप लिखेंगे असत्य। 101 से बड़ी क्रमागत संख्याएं 102, 103, 104, हाँ ये भी कथन हमारा सत्य है। 23 एक प्राकृतिक संख्या बिल्कुल सही है, सत्य। प्राकृतिक संख्याओं में कोई संख्या सबसे बड़ी नहीं होती, हाँ बिल्कुल, क्योंकि हमें हर संख्या की अनुवर्ती संख्या प्राप्त हो जाती है, इसलिए ये भी हमारा कथन क्या हो जाएगा, सत्य हो जाएगा। फिर अगला सवाल है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार नौ हजार नौ सौ निन्यानवे की अनुवर्ती प्राकृतिक संख्या ज्ञात करनी है। सवाल किताब से पढ़ेंगे जब, तो अनुवर्ती संख्या में एक जोड़ देते हैं तो उत्तर मिल जाएगा हमें दस हजार। नौ हजार नौ सौ निन्यानवे में एक जोड़ने पर दस हजार मिल जाएगा। फिर अगला प्रश्न है कि इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, एक लाख एक की पूर्ववर्ती प्राकृतिक संख्या बतानी है, तो पूर्ववर्ती में एक घटा देते हैं, तो एक लाख एक में एक घटाएंगे तो बचेगा हमारा एक लाख, तो ये हमारी पूर्ववर्ती संख्या। अनुवर्ती संख्या प्राप्त करने के लिए हम प्लस एक करते हैं और पूर्ववर्ती संख्या प्राप्त करने के लिए हम माइनस एक करते हैं। अगला प्रश्न है, संख्या रेखा खींचिए और उस पर नौ तक की प्राकृतिक संख्या प्रदर्शित कीजिए। तो यहाँ पर संख्या रेखा पर नौ तक की प्राकृतिक संख्याओं का प्रदर्शन किया जा रहा है। एक रेखा खींची और प्राकृतिक संख्या एक से प्रारंभ हो तो एक से लेकर नौ तक की संख्या लिख दी। फिर अगला प्रश्न है हमारा कि चार अंकों की सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या लिखनी है और उसकी पूर्ववर्ती प्राकृतिक संख्या याद करनी है। तो चार अंकों की सबसे छोटी संख्या है ना एक, और उसके बाद जितने भी स्थान हो जीरो रख देंगे, तो चार स्थान है तो एक लिखा और तीन स्थानों पर जीरो लिख दिया। अब पूर्ववर्ती ज्ञात करने तो एक घटा देंगे तो एक हजार में एक घटेगा आ जाएगा नौ सौ निन्यानवे। अगला प्रश्न है, सवाल प्रश्न यदि हम अच्छे ध्यान से पढ़ते हैं तो सवाल को हल करने में ज्यादा दिक्कत नहीं आती है, क्योंकि प्रश्न ही उसका उत्तर देना प्रारंभ कर देता है। जैसे छह अंकों की बड़ी से बड़ी, तो छह अंकों के स्थान पर नौ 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 लिख दिए, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख।
तो ये हमारा हो जाएगा नौ लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे। अब क्या बोल रहा है कि इसकी अनुवर्ती प्राकृतिक संख्या ज्ञात करनी, अनुवर्ती प्राकृतिक संख्या ज्ञात करने के लिए हम एक जोड़ेंगे इसमें, तो एक हम जोड़ देते इसमें, तो ये हमें प्राप्त हो जाता है दस लाख। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख। इसी तरह का आप और सवाल लगाने का प्रयास कीजिए। धन्यवाद।